आइए अभी एक दूसरे टाइप का रिएक्शंस हम लोग देखते हैं। इसमें हम लोग देखेंगे कि जैसे कभी-कभी सीबीएसई के क्वेश्चंस में दिया रहता है रिएक्शंस और उसमें आपको रिएजेंट दिए रहेंगे और आपको प्रोडक्ट्स का फॉर्मेशन करना है, तो उस समय क्या होता है थोड़ी दिक्कत हो जाती है। तो इन सब रिएक्शंस को ध्यान में अगर आप बार-बार देखेंगे और समझेंगे तो आपको ये याद रहेगा। जैसे <clears throat> यहाँ हम लोग देखते हैं write the names and structure of the product form, किस तरह के प्रोडक्ट्स फॉर्म होते हैं। तो जैसे मान लीजिए कि आप यहाँ देखेंगे कि सबसे पहले हमारा ये जो कंपोनेंट्स है ये कौन सा कंपोनेंट्स है, तो इसका नाम अगर हम लोग देखते हैं सीधा आपको इस तरह से रिएक्शन लिखा रहेगा, तो पहले तो आपको नाम जानना है। तो देखिए ये <clears throat> अगर इसकी हम काउंटिंग करेंगे वन टू थ्री, तो प्रो-, प्रोपेन हुआ मेन, अ, कंपोनेंट और उसमें क्लोरीन जुड़ा हुआ है, तो ये वन क्लोरोप्रोपेन हो गया, वन, वन क्लोरोप्रोपेन। देखिए वन क्लोरोप्रोपेन में सोडियम आयोडाइड के साथ ये रिएक्शन करा रहा है, एसीटोन है, हीट वगैरह कर रहे हैं। तो <clears throat> बेसिकली, बेसिकली इसमें क्या है कि ये माने रि-, डिस्प्लेसमेंट हो जाता है, क्लोरीन का डिस्प्लेसमेंट आयोडीन के द्वारा हो जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं, जैसे ये देखिए C H three C H two और ये सी एच टू और यहाँ पे ये आयोडीन इस जगह पर आके लग गया और ये सोडियम क्लोराइड जो है ये अलग निकल गया। क्लियर है? <clears throat> तो हमारा प्रोडक्ट क्या आ गया, वन आइडोप्रोपेन। क्या आ जाएगा जी, one iodopropane, one iodopropane हो गया। अब आ जाइए, अब हमारे पास दूसरा रिएक्शन है, जैसे C H three whole three C B R. ये दिखने से ही लग रहा है ये टर्शियरी कंपाउंड है, लेकिन इसका अगर हम लोग आई यू पी ए सी नाम देंगे तो क्या होगा, two bromo two methyl propane. Clear है? नाम जानना बहुत ज़रूरी है, इससे आपकी मतलब कर, नॉमेनक्लेचर का भी प्रैक्टिस हो जाएगा। तो हमारा ये क्या नाम हो जाएगा, two bromo two bromo two methyl two methyl propane, two bromo two methyl propane. अब इथेनॉल और हीट के प्रेजेंस में कराएँगे तो ये कौन सा रिएक्शन, याद करिए डी, डीहाइड्रोहेलोजिनेशन रिएक्शन यहाँ कैरी होगा। कौन सा रिएक्शन कैरी होगा, डीहाइड्रो, डीहाइड्रो हेलोजिनेशन रिएक्शन ये कैरी हो रहा है यहाँ। और <clears throat> उसके बाद हम लोग यहाँ पे देखते हैं प्रोडक्ट्स हमारा क्या बनता है। <clears throat> ऑब्वियसली ये प्रोपीन, अ, मतलब इसमें बनेगा, अ, आपको एल्कीन वाला कंपाउंड बनेगा, अल्कोहल नहीं जुड़ पाएगा। सी एच देखिए, तो हम लोग इस तरह से इसको कर लेते हैं।
ये सी एच थ्री सी, यहाँ देखिए सी एच थ्री कंपोनेंट्स आ गया और प्लस जो है ये सी एच टू बन गया। तो ये क्या हो गया, टू मिथाइल प्रोपीन, जो इसका नेम, नेम है क्या है, टू मिथाइल प्रोपीन, क्लियर है। और यहाँ पे हम लोग देखेंगे के बी आर और उसके बाद ये देखिए एच टू ओ, हम्म, ये प्रोडक्ट हमारे पास बन के आ गया। <clears throat> अब हम लोग थर्ड नंबर के कंपाउंड्स को देखते हैं। देखिए थर्ड नंबर के कंपाउंड्स को देखेंगे तो ये क्या है, टू ब्रोमो ब्यूटेन, दूसरे नंबर पे है तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा देखिए जो है सो टू ब्रो ब्रोमो ब्यूटेन, क्या आ गया, टू ब्रोमो ब्यूटेन आ गया। और यहाँ एन ओ एच के साथ इसकी रिएक्शन करा देंगे हम लोग, वाटर, और यहाँ पर जो है क्या हो जाएगा, ये हाइड्रो हाइड्रोलिसिस हो जा रहा है। तो हाइड्रोलिसिस हो जाने के बाद हम लोग यहाँ देखेंगे कि जैसे सी एच थ्री, ये देखिए यहाँ पर सी एच और ये यहाँ सी एच टू, ये सी एच थ्री आ गया, और यहाँ पर हम लोग ये देख रहे हैं जी ओ एच, और प्लस जो है क्या निकल गया जी, N A B R. Okay, तो इस तरह से हम लोगों ने क्या निकाला, ब्यूटेन टू ऑल। क्या कौन सा प्रोडक्ट हमारा बन गया, ब्यूटेन, ब्यूटेन टू ऑल बन गया प्रोडक्ट। क्लियर है ना? तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये तीनों रिएक्शन समझ में आया होगा। इसको बार-बार प्रैक्टिस कीजिए, आपके लिए अच्छा रहेगा।